हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज के टॉपिक का हमारा India and its freedom struggle, उस पर जो कुछ MCQs बन रहे हैं वो मैं लेकर आया हूँ आपके लिए। उस पर और एक लेक्चर्स लाऊंगा मैं, दो तीन लेक्चर्स लाऊंगा मैं आपके लिए। चलो शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर वन से। The idea of Pakistan was first conceived by, Pakistan का आइडिया किसने दिया था पहले? मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद अली जिन्ना, शौकत अली या आगा खान? तो इसका आंसर है एक पार्ट, मोहम्मद इकबाल ने दिया था पाकिस्तान का। मतलब जो पाकिस्तान का आइडिया सबसे पहले दिया था वो मोहम्मद इकबाल, सर मोहम्मद इकबाल ने दिया था, जिसने एक गीत मतलब गाई थी जिसका नाम था, एक नज़म गाई थी, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। Question number two, Mappila rebellion rebellion is associated with which of the following states? Mappila एक रेबेलियन हुआ था, वो किस स्टेट में हुआ था और किस स्टेट से रिलेटेड है ये? बिहार, गुजरात, पंजाब, केरला। तो इसका आंसर है डी पार्ट, केरला के रिलेटेड। केरला में ये मापिला रेबेलियन हुआ था किस स्टेट में? केरला स्टेट में। डी पार्ट इसका आंसर है। Question number three, Kuka movement is associated with which of the following states? Kuka movement कहाँ पे हुआ था, किस स्टेट में कुका मूवमेंट हुआ था? असम, बंगाल, पंजाब, महाराष्ट्र। ठीक है, आंसर कीजिएगा। तो इसका आंसर है सी पार्ट, पंजाब में कुका मूवमेंट हुआ था। तो आपने कमेंट सेक्शन में बताना कि कुका मूवमेंट किससे रिलेटेड था, क्योंकि आपने पढ़ा होगा आजकल, मतलब जो लेक्चर्स में लेकर आता हूँ खाली MCQs होते हैं और उसके आंसर्स होते हैं। आपने पढ़ा होगा कुका मूवमेंट क्या होता है। अगर आपने फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ इंडिया पढ़ी होगी तो ज़रूर आपने कुका मूवमेंट भी पढ़ा होगा, क्योंकि ये पंजाब में हुआ था। किससे रिलेटेड से कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। Which of the following movements immediately followed the partition of Bengal? Partition of Bengal के बाद कौन से मूवमेंट मतलब उसके बाद हुई थी? Non cooperation movement, Swadesh movement, civil disobedience movement, Ghadar movement. तो इसका आंसर है स्वदेश मूवमेंट हुई थी after the partition of Bengal. Partition of Bengal कब हुआ था? Nineteen zero six, nineteen zero six में, ठीक है, पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था। The Rowlatt Act was passed in the year, Rowlatt Act किस ईयर में पास किया गया था? Seventeen, nineteen, twenty one, twenty three. तो इसका आंसर है नाइनटीन नाइनटीन में। रोलट एक्ट पास किया था नाइनटीन नाइनटीन में, ठीक है। Question number six, who was the first Indian native ruler to accept the system of subsidiary alliance? कौन सा इंडियन रूलर था जिसने सबसे पहले सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था? Scindia of Gwalior, Nizam of Hyderabad, Duleep Singh of Punjab या गायकवाड़ ऑफ बड़ौदा। तो इसका आंसर है निज़ाम ऑफ हैदराबाद, ठीक है। निज़ाम ऑफ हैदराबाद ने सबसे पहले सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट किया था, ठीक है, अंग्रेजों से। Question number seven, with reference to the Indian freedom struggle, which one of the following is the correct chronological order of the given events?
अगर आपको जानकारी है, आपको पता है कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में, तो आपने बताना कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सबसे पहले क्या हुआ था, बाद में क्या हुआ था, बाद में क्या हुआ था। पार्टीशन ऑफ बंगाल पहले हुआ था, लखनऊ पैक्ट या Surat split of Congress, partition of Bengal, Surat split of Congress, Lucknow pact, Surat split of Congress, partition of Bengal, Lucknow pact या Surat split of Congress, Lucknow pact, partition of Bengal. तो इसका आंसर है B part. Partition of Bengal कब हुआ था? 1905 में या 1906 में, एक ही बात है। सूरत ऑफ स्प्लिट कब हुआ था? ठीक है, 1907 में, और लखनऊ पैक्ट 1916 में हुआ था। ठीक है, 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ था। Who said the Simon Commission report should be thrown on a heap of rubbish? जिसने कहा था साइमन कमीशन को हम, हम नहीं मानते, हम इसको as a heap of rubbish मानते हैं, इसको हम ऐसे फेंक दिया कर देते हैं। किसने कहा था? Mahatma Gandhi, the great Mahatma Gandhi, या शिवा स्वामी अय्यर या मोहम्मद अली जिन्ना या जवाहरलाल नेहरू। तो इस कौन, किसने कहा था? शिवा स्वामी अय्यर ने ये कहा था कि हम साइमन कमीशन को थ्रोन करते हैं on a heap of rubbish. Which day was declared as the direct direction day by the Muslim League? Muslim League ने कब, किस दिन को डायरेक्शन एक्शन डे डिक्लेयर किया था? Third September 1946, 1946 16 August, 16 May 1946, 14 fourth December 1946। तो इसका आंसर है सिक्सटीन अगस्त 1946 ने मुस्लिम लीग ने डायरेक्ट एक्शन डे डिक्लेयर किया था। For which community were seats reserved by the Morley Minto reforms? Morley Minto reforms में किस कम्युनिटी के लिए सीट्स को रिजर्व रखा गया? ज्यूज, मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस या सिख्स? बिल्कुल मुस्लिम्स के लिए रिजर्व रखा रखा गया था। किस कम्युनिटी में? मोर्ले मिंटो कम्युनिटी में, मोर्ले मिंटो कम्युनिटी में। ठीक है। Question number 11, who among the following Europeans were the last to come to pre-independence day as trader? कौन से इनमें से कौन से लास्ट पे आए थे इंडिया में ट्रेड करने के लिए? डच, इंग्लिश, फ्रेंच, पुर्तगीज। आपने P D F, P D F याद सिंपली रखने। पहले आए थे पुर्तगीज, फिर आए थे डच, फिर आए थे इंग्लिश, फिर आए थे फ्रेंच। ठीक है, आपने बताना है इसमें से लास्ट कौन आए थे? फ्रेंच। तो बी सी पार्ट इसका आंसर फ्रेंच। सिंपली आपने पी डी एफ याद रखना है, पी डी ई एफ मतलब पी डी एफ डायरेक्ट होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, लेकिन आपने थोड़ा सा ई ऐड करना है, पी पी डी ई एफ। ठीक है, पहले पुर्तगीज़ आए थे, फिर डच आए थे, डच मतलब नॉर्वे वगैरह थे, फिर इंग्लिश आए थे, फिर फ्रांस आए थे। ठीक है, और सबसे पहले लास्ट पे कौन गए थे इंडिया को छोड़ के? बिल्कुल पुर्तगीज़। पुर्तगीज़ सबसे पहले आए थे और सबसे पहले सबसे लास्ट में गए थे। कहाँ से? गोवा में 1961 में। ठीक है, याद रखना आपने।
Which one of the following aroused a wave of popular indignation that led to the massacre by the British at Jallianwala Bagh? मतलब किस कारण, मतलब जलियांवाला बाग में किस कारण, मतलब कैसे हुआ था जलियांवाला बाग में, जलियांवाला बाग में कौन सा एक्ट हुआ था? The arms act, the public safety act, the Rowlatt act, the vernacular press act. D part इसका आंसर, सॉरी सी पार्ट इसका आंसर द रौलट एक्ट कब हुआ था? 1919 में। और जलियांवाला बाग का इंसिडेंट कब हुआ था? थर्टीन अप्रैल 1919 में। कहाँ पे? जलियांवाला बाग कहाँ पे पड़ता है ये? अमृतसर में, ठीक है। तो इसका आंसर है द रौलट एक्ट 1919 में। The Simon Commission was boycotted by the Indian because Simon Commission को बॉयकॉट किया था इंडियन ने, क्यों? क्योंकि ये मशहूर, ये काफ़ी सारे को पता है क्योंकि जो साइमन कमीशन में सात पर्सन थे वो सारे के सारे वाइट थे, मतलब गोरे थे, मतलब इनमें से इंडिया का कोई नहीं था, इसलिए उसको बाइकाट किया गया था। क्योंकि लोगों ने कहा कि कंट्री हमारी और हमारा कोई आदमी है ही नहीं, बाहर से लोग आते हैं वो हमारे हम पे राज करना चाहते थे, इसलिए साइमन कमीशन को बाइकाट किया गया था। क्यों? It was it was an all white commission without Indian representation, ठीक है, सी पार्ट इसका आंसर है। Which of the following was the first fort constructed by the British India? सबसे पहला फोर्ट कौन सा कंस्ट्रक्ट किया गया था ब्रिटिश द्वारा इंडिया में? Fort William, Fort Saint George, Fort St David, Fort St Angelo. तो इसका आंसर है फोर्ट एस टी जॉर्ज जो कोलकाता में है, ठीक है। Question number fifteen, when did governor general rule end in India? General governor general rule कब एंड हुआ था इंडिया में, ठीक है? 1947, 1948, 1950 या 1950? तो इसका आंसर है सी पार्ट, ट्वेंटी सिक्स जनवरी 1950 में गवर्नर जनरल रूल इंडिया में ख़त्म हुआ था। और ट्वेंटी सिक्स जनवरी 1950 इंडिया का रिपब्लिक डे होता है, ठीक है। Question number sixteen, six April 1930 is well known in the history of India because this date is associated with. छः अप्रैल उन्नीस सौ थर्टी जो इंडिया में मतलब एक वेल नोन डे होता है, सबको पता है कि छः अप्रैल उन्नीस सौ थर्टी कौन सा दिन हुआ था, कौन सा इंसिडेंट इंसिडेंट हुआ था और किस से ये एसोसिएटेड एसोसिएटेड है six April nineteen thirty. Dandi March by Mahatma, Quit India Movement, Partition of Bengal, Partition of India. तो आपने सिंपली अगर आपको पता होगा पार्टीशन ऑफ बंगाल 1906 में हुआ था, ये 1930 है यहाँ पे। क्विट इंडिया मूवमेंट आपको पता है 1942 में हुआ था। दांडी मार्च बाय महात्मा गांधी क्या ये हो सकता है? पार्टीशन ऑफ इंडिया तो हो ही नहीं, पार्टीशन ऑफ इंडिया हुआ ही नहीं। पार्टीशन हुआ इंडिया इंडिया हुआ तो 1947 में हुआ था, 14 अगस्त वो सबको हो याद होगा। तो इसका आंसर है दांडी मार्च बाय महात्मा गांधी, ठीक है, ए पार्ट इसका आंसर है Dandi March by Mahatma Gandhi. Quit India Movement 1942, Partition of Bengal 1906 या 1905, पार्टीशन ऑफ इंडिया 14 अगस्त 1947 में होता है, ठीक है।
The first attempt to introduce a representative and popular element in the government of India was made through. First attempt कब इंट्रोड्यूस किया गया था कि जब रिप्रेजेंटेटिव और पॉपुलर एलिमेंट इंडिया के गवर्नर में मतलब इंट्रोड्यूस किया गया था। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, 1892 या 909 या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1992। इंडियन काउंसिल एक्ट 909 में हुआ था। इस एक्ट को दूसरा नाम क्या कहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बता दें। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में इस एक्ट को दूसरा नाम क्या है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बता दीजिएगा। 18, question number 18, the system of communal electorate in India was first introduced by, किसने इंट्रोड्यूस किया था system of communal electorate? Indian council act 1892, Mont Morley reforms 19, यहीं पे है Mont Morley reforms of 1909, Montagu Chelmsford reforms of 1919, government of India act 1935। तो इसका आंसर है मोंट मिंटो मोरले रिफॉर्म्स ऑफ 1909, ठीक है। In which year was English recommended as the medium of instruction for higher education in India by Lord Macaulay? Lord Macaulay को मतलब जिसने इंग्लिश इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, किसको क्रेडिट जाता है? लॉर्ड मैकाले को। किसने इंट्रोड्यूस किया था इंग्लिश इंडिया में? लॉर्ड मैकाले ने। कब किया था और कब किया था क्वेश्चन का ये मतलब कब किया गया था, तो बिल्कुल इसका आंसर है ए पार्ट 1835 में। 1835 में किसने इंट्रोड्यूस किया था? लॉर्ड मैकाले ने। क्या किया था introduce? English, English medium in India, ठीक है। Question number 20, which battle established the supremacy of British rule in India? किस बैटल मतलब किस बैटल से हमें पता चलता है कि ब्रिटिश हम पे जोर हो गए, ठीक है। बैटल ऑफ प्लासी 1757 सिराजुद्दौला के साथ हुआ था, बैटल ऑफ बक्सर 1764 या थर्ड मैसूर वार 1792 या फोर्थ मैसूर वार। तो इसका आंसर है B part, battle of Buxar के द्वारा हमें पता चला कि ब्रिटिश हम पे जोर हो गए, ब्रिटिश का राज हम पे उतर गया, ठीक है। इसका आंसर है B part, battle of Buxar. इधर ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन भी आपके लिए लेकर आऊँगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक और काफ़ी अच्छा वेटेज रखता है किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो पी डब्ल्यू हो, चाहे वो सॉरी एफ डब्ल्यू हो या बाकी एग्जाम PATWARI जो भी एग्जाम्स है, काफ़ी मतलब अच्छा टॉपिक है ये और इम्पोर्टेंट टॉपिक बना है किसी भी एग्जाम्स के लिए। Thank you very much. अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you very much. God bless you all.